आपके लिए धन्दम चित्रपूप की निर्शक में जोगी अत्यान, वधिवावान, महरती, साहसी वा अठक प्रेशन करने वाजी महला हैं एक जुलाई एक जुलाई 1970 को आंदु पुदेश के बेनु को नावने हुआ था मात्रशक्ति, शौर्य दिवस के उपलक्षमि, मंचुपर विराजमान, आज के सम्माननिय मुख्यदिती महोदयाजी, प्रफेसर श्रीमती स्वतंत्र शर्माजी, कुलपती महराज मान सिंग संगीत विश्विविद्याले, आज के इस कारिक्रम के गरेमामय अध्यक्षता स्विकार किये हुए सम्माननिय दॉक्टर श्रीमती वीराजोहियाजी, अभी हम सब लों के बीच में पधार कर, अन्यत्र काम में व्यस्त होने के कारण अपने वीच में अपने घर को लवटी हुई, विशिष्ट अतिती श् एवं इस कारिक्रम, इस संसकार भारती के सम्माननिय द्यक्ष महदे जी, डॉक्टर चंदर प्रकाश गुपता जी, संयोजत दॉक्टर ममता शर्मा जी, महामंत्री दिनेश चंदर दुबे जी, एवं इस कारिक्रम को संयोजन कर रहे हैं नीलम गुपता जी, कामतानाज जी एवं आज हम सब लोगों को मार्गदर्शन देने एवं अच्छे काम में लगकर भारत को एक सही दिशा में ले जाने वाले जिनका आज यहां पर सम्मान हुआ है ऐसे मात्र शक्ति को मैं प्रणाम करती हूँ एवं इस सभागार में उपस्तित सभी बंदुभगनियों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं अभीनंदन करते हैं एवं वंदन करते हैं ये हमारे लिए बड़ी सवभाग्य की बात है चमककुठी सलिसंतावन की वहतलवार पुरानी थी हम लोग सुनते आए पढ़ते आए सुबद्रा कुमारी ज्वारा लिखा हुआ कविता आज भी बहुत प्रासंगित लगता है लेकिन लोग कहते हैं पुरानी चीजों को कौन याद करेगा लेकिन हम लोगों को आज भी ये दी वो प्यारे बच्चे यहां जब गाह रहे थे चमक उठी सनसंतावन की वहतलवार पुरानी थी और रानी लक्ष्मी भाई जी का यहां पर जो नाटक प्रस्तुत कर रहे थे ऐसा लगता है कि उसमें हम लोग कही न कहीं शामिल होते जा रहे इन्वाल होते जा रहे और इन चीजों को आज भी हम लोग नया महसूस करते है और दिल में आज भी आगात पहुंचता है किस तरह वो एक लड़की छोटी सी इतने बड़े अंग्रेजों के साथ वो लड़ाई लड़ी होगी कितना कष्ट सहा होगा इसी तरह आज जिस मा का यहां पर सम्मान हुआ है कोई भी काम करना इतना आसान नहीं है सम्मान हम लोग बहुत चोटी चीजों से ऐसे माताओं का करते हैं ये सम्मान मात्र इसलिए कि हम लोग उनको खुशी होती है ऐसे कोई अच्छा काम करता है उनको हम लोग यदि संसकार भारती के तरफ से हो या अन्य और्गनेजेशन के तरफ से मंच पर बुला कर जब उनका सम्मान करते तो अपनी आत्मा को संत्रुपती होती है लेकिन काम करने वाले लोगों को इसका कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उनको दिन प्रति दिन एक नई सोच नया अभिनाव प्रयोग लेकर काम करते जाना है लेकिन यदि संसकार भारती में हमारे जैसे छोटे कारे करता येवं इतने बड़े बड़े कारे करता जिनों ने समाज को कुछ दिया है जिनका कोई माता पिता नहीं होता उनको मा का प्यार देना सबसे बड़ी बात होती है आज जो लोग घर में रहते हैं जो माता पिता बच्चों को पैदा करते हैं उनके पास खुदी समय नहीं है कि हम अपने बच्चे क्या पहन रहे, क्या वोड रहे, क्या संस्कार सीख रहे, क्या काम कर रहे, वो किस दिशा में जा रहे हैं, उनकी इच्छा है क्या है, ये देखने के लिए हम लोगों के पास समय नहीं है, जिसके कारण आज आज आप देख सकते हैं, बिगरती हुई जो भी समस्या हैं, हम प्रिकारी को लेकर हो चाहे ब्रश्टाचार को लेकर हो अन्यत्र बातों की ऐसे डिशकर्शन्स पूरे टीवी में होते हैं हम लोग भी उसमें थोड़ी देर के लिए इंवाल्व होते हैं और वो समस्याओं का ऐसा लगता है कि तुरंती उसका निदान होने वाला है लेकिन चीजे भूल कर उससे बड़ी विकराल समस्या यदि सामने आ जाती है फिर उसके उपर हाट डिसकर्शन सोना शुरू हो जाता है तो हम लोग सोचते हैं जो टीवी में परोसा जा रहा है अपने नेत्रत्व के ज़़ारा जो चीजे बताई जा रही है वो सब हम लोग सही लेकिन आज ये दिन इसलिए उननीस नवंबर सबके लिए बहुत यादगार दिन होता है कहां 1857 की वह तलवार आज भी यादाता है लेकिन आज वर्तमान में जो टीवी में जो घटना ही चलती है या समाज में जो घटना चलता है थोड़ी देर के लिए तो याद रहता है थोड़ी देर के बाद भूल जाते हैं लेकिन आज यहाँ पर जिनका समान यहाँ पर हुआ है उन माताओं का हम लोग कभी नहीं भूल सकते क्योंकि वो ऐसे संतानों को अपनी गोद में लेकर उन लोग का ऐसे सिक्षा दिक्षा देकर एक समाज के सामने खड़ा करने वाले हैं यह जो चीजे हैं यह स्ताई है तो हम लोग को लगता है रानी लक्षमी बाई के दिन ही यह सब क्यों होना चाहिए क्योंकि वो चुटपन से यदि कोई व्यक्ति असाधारन व्यक्ति यदि असाधारन बनता है तो वो एक दिन में नहीं बनता मनु की यदि कहानी हम परिवार से, समाज से, आबादी से, रिष्टेदारों से, देश से वो सब सीखते चली गए और तब जाकर उनके मन में ऐसी भावना आती है कि वो अपने लिए न जीए, अपनों के लिए जीए तब उनके मन में आता है, नर से नारायन की सेवा, नर सेवा से जादा नारायन की सेवा में, सेवा कार्य में वो लोग लगना शुरू हो जाते हैं तो इस तरह की जो महिलाएं हैं, आज समाज को जरूरत है, ये जो समान कारिकरम में गौालियर आने के लिए हमको नीलम जी के द्वारा, कामतानाच जी के द्वारा, कई बार यहां पर बुलावा आ रहा था, लेकिन हम आ नहीं पा रहे थे, क्योंकि रास्ट्र रुशिनाना जी देश्मुक जी ने, जिन काम को चित्रकुट को छोड़ कर, वो भोतिक रूप से वो सिस्तान को छोड़ कर चले गए, लेकिन काम वहां जादा होने के कारण, हम विलंब से भी यहां पहुंचें, इसके लिए मैं उपस्तित सभी बंदुभगनियों से, आयजकों से मैं माफी चाहती हूँ, लेकिन हम दिखावा के लिए देर नहीं किये, काम में व्यस्तता के कारण, हम यहां आने में विलंब हुए, उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, रानी लक्षमी बाई को, चाहे कोई भी महापुरुष अपने घर में तब ही जन्म ले सकते हैं, जब हम लोग अपनी जिम्मेवारी और जवाब देही को ठीक प्रकार से निर्वहन करें, चाहते तो है, हमारे घर में भी र लेकिन मा को जब मालूमी नहीं है कि कैसे रानी लक्षमी बाई बनती है, कैसे स्वामे विवेका नंची बनते हैं, कैसे बड़े बड़े महापुरुष बनते हैं, तो अपनी जवाब देही, अपनी जिम्मेवारी, यदि हम लोग ठीक प्रकार से निर्वहन करेंगे, तो य एकी रानी लक्षमी बाई नहीं, घर घर में रानी लक्षमी बाई पैदा हो सकती है, लेकिन आज अपनी भारत को वो तलवार वाली रानी लक्षमी बाई की जरूरत नहीं है, लेकिन जो कुरूतियां हैं, जो गडबड़ बाते हैं, उसको हमारी बिटियां समझें, और इसमेवारी और जवाब देही के साथ समाज में आगे बड़े यही हम लोग ऐसा चाहते हैं आज यहाँ पर आकर हमें इतनी खुशी होती है रास्टर रुशी नाना जी देश्मुक्जी ने 24 वर्ष के आयू में योगेंद्र बाबाजी को प्रचारक के रूप में निकाला था वही योगेंद्र बाबाजी के संसकार भारती हमको ऐसा लगता है यह हमारा परिवार है लोग केते हैं सम्मान क्या परिवार में लेना लेकिन यह सम्मान परिवार से मिलता है माता पिता से मिलता है पती से मिलता है बहन से मिलता है या भाईयों से मिलता है वो असली सम्मान ह इस परिवार में आकर हमको ऐसा लगता है ये हमारे परिवार में यदि महिलाओं का सम्मान होता रहेगा तो हम लोग अलग प्रकार किये का नोखा उदाहरन आपको समाज में हम लोग दिखा सकते हैं ऐसा परिवार में हम पधार कर संसकार भारती द्वारा जितनी कलाओं का जो सनरक्षन संवर्धन हो रहा है चाहे वो वेश भूशा के माध्यम से हो चाहे अपनी गायन हो वादन हो नृत्य हो इन सब चीजों के कारण आजम लोगों को एक अलग पहचान संस्कार भारती का दिखता है और भारत में भी परिवर्तन आता हुआ दिखाई देता है लोग जरूर कह सकते है भारत बिगड रहा है भारत बिगड रहा है भारत वेस्टरन कल्चर के तरफ जा रहा है लेकिन आजम जिस घर में गए डॉक्टर साधना सिंग्ची की यहां वो भी पड़ीली की महिला है उसको जरूरत नहीं है बगवान की पूजा करना घर में एक ऐसी अलग प्रक्चान रखना लेकिन लोग जरूर कहते है अपना भारत बिगड नीरा भारत और अच्छा हो रहा है घर घर में पूजा पाटो रहा है घर घर में कलाओं का संरक्षन संवर्धन चल रहा है यह संसकार भारती का अलग पैचान अपने आप में दिखाई देता है लेकिन हम लोग बड़े पैमाने परेदी सोचेंगे की हम लोग कलाओं का संरक्षन संवर्धन करेंगे या बहुत बड़ी कारेशा लाएं करेंगे शायद आज भारत को ये जरूरत नहीं है जैसे भीहून रुट्य को असाम में जिस सरह पैचान मिलता है ओनम त्योहार को अपनी न्यूट